Okay so what is up everyone, I hope everyone is doing great. So guys, आज की वीडियो कुछ पैच रिलेशन में ही है। जैसे कि आप देख रहे हैं कि मेरा सर से पैच उतरा हुआ है और यहाँ पे हमारा जो पैच है ये पड़ा हुआ है। सो, मेरे को काफ़ी ज़्यादा लोगों के मैसेजेस आ रहे थे, कमेंट्स आ रहे थे कि भैया हम जैसे दूसरी स्टेट्स के हैं, हमारे यहाँ पे पैच वाले नहीं हैं, सो, हमें कैसे घर पे सर्विस करनी है वो आप क्या हमें समझा सकते हो आसानी से तरीके से पता चल जाए। So guys, what I am doing is मैं सिर्फ और सिर्फ जो टेप है उसका इस्तेमाल करता हूँ और ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट हफ्ता दस दिन पंद्रह दिन कई बारी बीस दिन भी जो है वो हमारा पैच जो है वो निकाल देता है, which is pretty nice. And मैं रोज़ हेड वॉश करता हूँ। रोज़ हेड वॉश करना मीन्स रोज़ बालों को गीला करना, और अगर मैं जिम जा रहा हूँ तो मैं हर रोज़ जो शैम्पू है वो कर रहा हूँ। क्योंकि क्या होता है, जो आपकी टेप है वो जब इसके यहाँ पे लगी होती है और वो आपका सारा एरिया जो है वो कवर हो जाता है, मैं इसको थोड़ा सा और वाइड कर देता हूँ, तो यहाँ पे जो वो पसीना है ना वो अटक जाता है और वो उसके पास बाहर निकलने का कोई ऑप्शन नहीं होता अनलेस एंड अनटिल आप उस पर बहुत सारा पानी डालें। तो उस वजह से मेरे को रोज़ हेड वॉश करना पड़ता है ताकि अंदर कोई फंगस या कुछ मतलब कोई इन्फेक्शन ना हो जाए ज़्यादा पसीना होने की वजह से, which is a pretty decent thing. और खाली टेप टेप के अंदर हमारा ये बेनिफिट भी हो जाता है कि हफ्ता दस दिन जितने टाइम के बाद भी हमारा पैच उतारा, हमने उतारा, ख़त्म करा, टेप दोबारा लगाई and then you are good to go, फिर आप आसानी से उसको काम कर सकते हैं। सो, uh, सबसे मेन चीज़ हमें किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है, सबसे पहले तो जैसे आपका पैच लगा हुआ है आपको उतारना है तो उतारने के लिए आपको ये चाहिए होता है, आपने सुना ही होगा सी ट्वेंटी टू आता है, ये पाँच सौ साढ़े पाँच सौ छः सौ रुपये की बॉटल आती है इतनी बड़ी, and this last you for good five to six months. तो सौ रुपये महीना मेरे हिसाब से it's not a big deal. इससे जब आप अपना यहाँ का जो टेप है वो उतारेंगे, उसके बाद अपना जो पैच है उसको क्लीन करेंगे सारे एरिया को, तो आपका जो सी ट्वेंटी टू है वो यहीं पे रह जाएगा। तो आपको उसके बाद एक चीज़ हमेशा याद रखनी है कि आपको अगर आप अपना सर भी साफ़ कर रहे हैं सी ट्वेंटी टू के बाद, तो आपको हेड वॉश करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ताकि वो जो सी ट्वेंटी टू का रेसिड्यू है जो भी है वो हट जाए वहाँ से। और इसके ऊपर जैसे आपने सी ट्वेंटी टू मारा है तो इसके ऊपर से भी आपको हटाने के लिए इसको प्रॉपरली वॉश करना पड़ेगा। क्यों करना पड़ेगा? क्योंकि सी ट्वेंटी टू उतारने के लिए होता है गम, एंड अगर हम टेप उसके ऊपर लगाने की कोशिश करेंगे तो हमारी जो टेप है उसकी ग्रिपिंग जो है वो सही ढंग से पकड़ नहीं पाएगी एंड वो फिर उतरने के चांसेस हो जाते हैं, मतलब आप फिट करेंगे और वो साथ के साथ ही उतर जाएगा। तो आपका जो पैच है वो बिल्कुल क्लीन होना चाहिए। दूसरी चीज़, काफ़ी ज़्यादा लोगों को मैंने देखा है बाल जब गीले हो जाते हैं उनको अड़ंगे छुड़ाने में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम आती है। तो आप देख सकते हैं कि इसके अड़ंगे छूटी में बिल्कुल, और मेरे को इसको छुड़ाने में हार्डली थ्री टू फाइव सेकेंड्स लगे। अब थ्री टू फाइव सेकेंड्स कैसे लगे वो भी मैं आपको समझा देता हूँ। तो हमारे भाई ने नया तरीका ढूंढा। तो आप जब पैच गीला कर लेते हैं, पूरा पैच आपका गीला, आपने कुछ नहीं करना, आपने पैच को ऐसे पकड़ना और पैच को ऐसे करके मारना, तो ऑटोमेटिकली जो आपका पानी है ना वो सारा का सारा इसमें से बाहर आ जाएगा और आपका जो पैच है वो ऑटोमेटिकली जो चिपकापन है वो ख़त्म होके वो ऑटोमेटिकली वॉल्यूम में आ जाएगा। और ये पैच जो है आपका काफ़ी हद तक, मतलब ऑलमोस्ट 90 टू 95% जो पैच है आपका वो खुल जाएगा।
ओके, सो uh, ये हो गई बेसिक बातें क्लीन uh, कैसे करना है क्या करना है क्या नहीं करना। अब मेन जो चीज़ आती है जिसके लिए काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चंस आ रहे थे कि भैया टेपिंग का क्या जुगाड़ रहता है। एक चीज़ हमेशा याद रखें uh, जो पैच होता है ये जो बीच वाला एरिया है इसके बीच में से इनके बाल निकल रहे होते हैं तो आपको इनके जो बाल हैं उनको भी कट करते रहना ताकि आपको प्रॉब्लम ना आए। क्योंकि ये बाल क्या होता है नीचे से जैसे सिलाई हुई हुई है या पेस्टिंग हुई हुई है जैसे भी वो जुड़े हुए हैं तो वो क्या है नीचे से जब हम उसको यूज़ करते हैं तो वो नीचे से बाहर आ जाते हैं। सो हमें इनको कट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है वरना यही बाल हमारे मोस्टली चुभते हैं और <clears throat> नहीं तो फिर ये नीचे जब आपका जो टेप है उसके अंदर फंसेंगे या गम के अंदर फंसेंगे तो फिर क्या होगा, ये बाल सारे के सारे अंदर से पूरा तोड़ देंगे और फिर आपका जो पैच है वो खाली हो जाएगा। Okay so we have got two tapes here. इसका कंपैरिजन वीडियो एक अलग से मैं देने वाला हूँ कि आपको रेड टेप यूज़ करनी चाहिए या येलो टेप यूज़ करनी चाहिए। दोनों टेप्स का अपना अपना मकसद है, बट uh, हम जो यूज़ करते हैं वो येलो टेप ही यूज़ करते हैं, हम रेड टेप अभी यूज़ नहीं कर रहे हैं। क्यों नहीं यूज़ कर रहे हैं, क्या रीज़न है, मैंने इसको ट्राई करके देखा, वो सब मैं आपको एक अलग वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ। सो uh, सबसे मेन चीज़ बाईस मीटर का रोल है और ये आपको कॉस्ट करता है ऑलमोस्ट तीन सौ साढ़े तीन सौ रुपये का। तो काजिला का था, मैंने अमेज़ोन से मंगाया था, काजिला की टेप है, बाईस मीटर की है, साढ़े तीन सौ रुपये के करीब की टेप है and this last you for good seven to eight months. तो यार <laughs> समझ सकते हो कि आपको कितनी कॉस्टिंग घर पे पड़ेगी जब आप सर्विस घर पे करेंगे। सो, कुछ नहीं करना बेसिकली, अगर आप रोज़ अपना जो पैच है वो सपोज़ उतार के हेड वॉश करके करना चाहते हैं तो आप सबसे आसान तरीका बताता हूँ, चार जगह पे टेप लगा लीजिए। सो, एक यहाँ पे, एक यहाँ पे, एक यहाँ पे, एक यहाँ पे, एंड then आप फिट कर लीजिए। जैसे मेरा एक फ्रेंड है, उसको खारिश की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा रहती है, तो what he does is वो चारों जगह टेप लगाता है, बीच में से कुछ एरिया जो है वो खाली रख लेता है। तो जब उसको खारिश हो रही होती है, जो खाली वाला एरिया वहाँ से अपनी उंगली डाल के वो ऐसे ऐसे करके अंदर से खारिश कर लेता है, नहीं तो पेन डाल के वो अंदर से खारिश कर लेता है, तो उसको वो जो खारिश की प्रॉब्लम है उससे छुटकारा मिल जाता है। सो, सबसे आसान तरीका यही है कि अगर आप डेली यूज़ में करना चाहते हैं या दो दिन तक भी आपकी जो टेप है वो निकल जाएगी, तो ऑलमोस्ट बड़े टुकड़े इतने इतने बड़े आप एक दो तीन और चार लगा लें और उसको चिपका लें। एक तो तरीका हो गया ये। दूसरा तरीका है जो बेसिकली आपका दस दिन पंद्रह दिन बीस दिन तक भी निकाल देता है, वो होता है आपको पूरी टेप लगानी होती है। तो पूरी टेप कैसे लगानी है वो मैं आपको एक बार ही समझा देता हूँ और करके भी दिखाता हूँ, क्योंकि मैं अपने इस पैच के ऊपर पूरी जो टेप है उसको फिट करने लगा हूँ। तो यार अब मैं आपको साथ के साथ बता दूंगा तो आप लोगों को भी आसानी होगी। सो इसको फिट करते हैं और आपको समझाता हूँ कि कैसे करना है। ओके गाइस, सो मेन चीज़ आपको जो ध्यान देनी है वो ये है कि आपकी टेप जो है वो आपके पैच से बाहर नहीं जानी चाहिए। तो किस तरीके से आपको कट करना है, सो बेसिकली आपने टेप ली एंड उसको आपने आपके पास घर पे सिज़र होगी, उस सिज़र से उसको कट कर लिया, ठीक है। मेन एंगल्स जो आपके आ, हर जगह मोस्टली जैसे यहाँ हम लगाने लगेंगे तो ये आप देखोगे कि ये मेरा बिल्कुल कॉर्नर तक नहीं आएगा, मेरी जो टेप है वो ऑलमोस्ट थोड़ी थोड़ी जो कॉर्नर्स है उनसे बाहर जा रही है। So what I need to do is मेरे को इसके जो कॉर्नर्स हैं वो कट करने पड़ेंगे। सो कॉर्नर्स को हम okay one and two. So अगर आप यहाँ से देखोगे तो हमारे जो कॉर्नर्स हैं वो हमारे कट हो गए हैं। सो, इससे बेनिफिट ये होगा कि हम जब इसको फिट करने की कोशिश करेंगे तो हम बिल्कुल कॉर्नर्स तक अपना जो टेप है पैच के ऊपर वो हम ले सकते हैं। एंड यहाँ से हम जब इसको फिट करेंगे तो हमारा जो पैच पे टेप है वो प्रॉपरली यहाँ पे फिट हो जाएगा। सो, यहाँ से हमारा जो कॉर्नर्स थे वो कट गए और अगर मैं वो नहीं काटता तो हमारा ये यहाँ से बाहर आ जाता और वो गम फिर हमारी जो टेप है वो इस बालों पे लगती और ये फिर बाल तोड़ती। सो ऐसे बचाने के लिए आपको जो कॉर्नर्स हैं उनको काटना पड़ेगा। और साथ के साथ जो आप इसकी ऊपर की येलो लेयर है, इसके लिए नाखून थोड़े से बड़े चाहिए होते हैं क्योंकि टेप बहुत ही ज़्यादा पतली है। सो हम जो लेयर है वो उसको ऊपर से हटा देंगे। अब मेन जो पार्ट होता है वो होता है नेक्स्ट कि हमें नेक्स्ट चीज़ कैसे करनी है। एंड हमेशा याद रखें कि आपकी जो आ, ये कैंची होगी उसके ऊपर गम लगी हुई होगी या ये जो टेप है वो लगी होगी, तो इसको साथ के साथ उतारते रहें, नहीं तो आपको प्रॉब्लम आ सकती है अगली नेक्स्ट टेप काटने में। सो नेक्स्ट टेप हम काट लेते हैं। ओके, ये हमने हमारी जो नेक्स्ट टेप है उसको काट लिया। अब मेन जो काम है वो ये है कि हमें नेक्स्ट टेप लगानी कैसे है। सो नेक्स्ट टेप आप ऐसे नहीं लगाएंगे क्योंकि हमारा जो बीच का एरिया है वो हमारा छूट जाएगा। सो, आपको क्या करना है, आपको टेप के ऊपर टेप चिपकानी है। अब जैसे मैं इसको यहाँ चिपकाता हूँ तो मेरा फिर कॉर्नर नहीं आएगा, तो मेरे को इसके जो कॉर्नर्स हैं उसको फिर से काटना पड़ेगा ताकि हमारा प्रॉपरली जो साइड्स हैं वो बैठ जाएं। सो, हम अपने जो कॉर्नर्स हैं वो हम काट लेते हैं। हमारे कॉर्नर्स कट गए हैं इस टेप के एंड हम इसको टेप के ऊपर टेप चढ़ाएंगे। सो, यहाँ से आपने देखा हमने टेप के ऊपर टेप चढ़ाया। इसका रीज़न है, एक तो क्या होता है जो हमारे बीच का गैप है वो सारा का सारा ख़त्म हो जाता है। एंड दूसरी चीज़ ये कि जब आप टेप उतारते हैं ना, जैसे मैं यहाँ से टेप उतारने की कोशिश करूँगा तो ये साथ के साथ यहाँ से पूरी टेप को घुमाता हुआ आसानी से जो मेरी पूरी टेप है वो उतर जाएगी। सो, एक तो गैप्स बीच में छूट जाएंगे, मतलब कवर अप हो जाएंगे, छूटेंगे नहीं। एंड दूसरी चीज़, हम जब उतारेंगे तो हमें एक एक टेप को उतारने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, हम बस एक टेप को खींचेंगे जो कि हमारी सबसे नीचे वाला लेयर होगा एंड ऑटोमेटिकली हमारी जो पूरी टेप है जो इसके ऊपर लगी होगी वो सारी की सारी उतर जाएगी।
सो, एक बारी मैं इसको सारे को फिट कर लेता हूँ एंड then फिर आपसे मिलते हैं, इस पूरे को दिखाता हूँ कि कैसे ये दिखता है पूरा लगने के बाद। ओके गाइस, सो हमारी फाइनली जो टेप है वो पूरी की पूरी लग गई है और आप देखोगे कि कहीं से भी कोई कॉर्नर्स जो हैं वो नहीं छूटे हैं या कोई बीच में जो गैप है वो नहीं छूटा। आपने एक के ऊपर एक चिपका देनी है। अब इससे क्या होगा, आसानी रहेगी। तो यहाँ से आ, मेरा ये वाला पार्ट है, मैं इसको उतारूँगा एंड ऑटोमेटिकली मेरी जो बाकी की टेप है यहाँ से जैसे मैंने उतारा तो ऑटोमेटिकली मेरी बाकी की जो टेप है वो साथ के साथ उतर जाएगी, तो उतारते हुए मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। सो इसको बस अब करते हैं फिट सर पे और देन फिर आपसे फाइनल लुक के साथ मिलता हूँ। ओके गाइस, सो फाइनली हमारा जो पैच है वो लग गया और आप लुक देख सकते हो किस तरीके से आ गई है। और कॉर्नर्स अगर मैं आपको दिखाऊं तो बेसिकली पूरे पूरे कॉर्नर्स फिट हो गए हैं। काफ़ी लोगों को ये प्रॉब्लम रहती है कि भैया हम पैच लगाएंगे तो यार वो सही बैठेगा नहीं बैठेगा, तो आप एक आधी दो बारी तीन बारी जब आप ट्राई करोगे ना तो ऑटोमेटिकली उसके बाद आपको आदत पड़ जाएगी। जैसे मुझे पता है कि मुझे पैच कहाँ से शुरू करना है और मेरा पैच कहाँ तक जाएगा। सो अब मेरा पैच बिल्कुल सही बैठता है। बाकी अब आप देखोगे और मैं हाथ वगैरह भी मार रहा हूँ तो पैच कहीं पे भी नहीं जाने वाला। सो ऑलमोस्ट अब ये दस दिन बारह दिन पंद्रह दिन तक निकाल जाएगा। एंड आई होप आपको समझ आ गई हो कि पैच घर पे आपने सर्विस जो है वो कैसे करना है। सो आई होप आपको वीडियो पसंद आए। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल पे नए हैं तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और Ivan also has a channel. Ivan अपने चैनल के बारे में बता दें।
It's my police car.
No, tell about the channel.
Ivan stories.
Ivan And उस पर क्या आता है?
Stories.
उस पर आती है बहुत सारी टॉयज़ की वीडियो। सो जल्दी से जाओ और इवान के चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर लो। सो मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। Till then take care, God bless, say bye bye.
Bye bye.